गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, सभी बच्चों को नमस्कार। आज हम टेंथ क्लास, दसवीं क्लास का फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे। इम्पोर्टेंट बातें, कुछ मुख्य बातें लेसन के बारे में जानेंगे, जो जिसके प्रति सारा लेसन इन बातों के इर्द गिर्द ही घूम रहा है। तो सबसे पहले हम यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, उदय मीन्स होता है शुरुआत किसी चीज़ की। तो यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय होना, शुरुआत होना। और राष्ट्रवाद क्या होता है? तो राष्ट्रवाद हमने पीछे वाले वीडियो के अंदर भी जिक्र किया है। राष्ट्रवाद अपने देश के प्रति प्रेम, गौरव की भावना, यही राष्ट्रवाद कहलाता है। तो राष्ट्रवाद सबसे पहले हमने यूरोप में ही क्यों? क्योंकि यूरोप कॉन्टिनेंट है, जो महाद्वीप है, वो चारों तरफ से जैसे समुद्र, समुद्र है, इस तरह से लगा हुआ है, ये तीन तरफ से इस तरफ से घिरा हुआ समुद्र के इससे, तो उसमें एक अलग जैसे है, अलग जो दूर और जो देश हैं उनसे दूर रहा है, और उसके अंदर सभी जो खनिज संसाधन हैं, प्राकृतिक संसाधन हैं, वो ज़्यादा होने की वजह से यहाँ के लोग बहुत ज़्यादा एक्टिव थे, बहुत ज़्यादा तेज़ थे। उन्होंने बहुत जल, बहुत ज़्यादा जल्दी से उन्होंने प्रगति कर ली थी। तो यूरोप ने राष्ट्रवाद आने के बाद यूरोप में तो इन्होंने पूरे विश्व के ऊपर विजय करने का इन्होंने जो सपना देखा वो साकार भी किया। पूरे विश्व के ऊपर इन्होंने अपना साम्राज्य स्थापित किया था। तो राष्ट्रवाद के बारे में जानेंगे यूरोप में कैसे आया। तो सबसे जो पहले जो सबसे पहली जो हम बात पढ़ेंगे राष्ट्रवाद। तो राष्ट्रवाद ऐसी भावना जिसमें अपने देश के प्रति प्रेम और गौरव की अनुभूति हो, उसको हम कहते हैं राष्ट्रवाद। भाई अपने देश के प्रति, भाई इसमें अपने देश या किसी देश के प्रति जो लोगों का, सभी का अपने अपने देश के प्रति प्रेम होता है, वही क्या होती है कि राष्ट्र की भावना होती है। जैसे हम अलग अलग स्टेटों में रहते हैं, अट्ठाईस हमारे जो स्टेट हैं, कॉन्टिनेंट आठ हैं, लेकिन फिर भी क्या है हमारी सोच, हमारी जो एक राष्ट्रीयता है वो क्या है, इंडियन, भारतीय, यही एक राष्ट्रवाद है। दूसरे नंबर पे पढ़ते हैं हम निरंकुशवाद। निरंकुशवाद का हमने पहले भी जिक्र किया है। निरंकुश, इससे ही हम समझते हैं निरंकुशवाद। निरंकुश का अर्थ होता है जिस पर किसी भी प्रकार का कोई अंकुश न हो, जिस पर किसी भी प्रकार की कोई पाबंदी न हो, इसको कहते हैं निरंकुशवाद। भाई ऐसी शासन व्यवस्था, ऐसा सिस्टम, शासन सिस्टम ऐसा जिसके ऊपर किसी भी प्रकार का कोई पाबंदी न हो, उसको कहते हैं निरंकुशवाद। तो इसका हम अगर वो और भी एग्जाम्पल लेते हैं तो तानाशाह, तानाशाह तानाशाही जो होते हैं वो उसके ऊपर किसी भी प्रकार का कोई अंकुश नहीं होता है, वो अपनी मन मर्जी कानून खुद बनाते हैं, खुद लागू करते हैं, तोड़ते हैं, तो खुद वो न्याय करने का, सजा देने का काम भी करते हैं। इसको कहते हैं निरंकुशवाद, जिस पर किसी भी प्रकार की कोई, कोई किसी भी प्रकार का कोई प्रतिबंध न हो। तीसरे नंबर पे आता है कल्पनादर्श समाज। हमने कल्पनादर्श समाज, देखो कल्पना जिक्र, एक कल्पना, कोई भी हम कल्पना कोरी कल्पना जैसे करते हैं कि ये हो जाए वो हो जाए, लेकिन वो संभव न हो, इसको कहते हैं कल्पनादर्श समाज। एक ऐसा समाज जिसका साकार होना लगभग असंभव हो, उसको हम कल्पनादर्श समाज कहते हैं। इंग्लिश में इसको कहते हैं यूटोपिया, जो है इंग्लिश में कल्पनादर्श को बोलते हैं यूटोपिया। तीसरे चौथे नंबर पे आता है फ्रांसीसी क्रांति। सभी को पता है फ्रांसीसी क्रांति आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ के आए हो, सत्रह सौ नवासी में हुई थी फ्रांसीसी क्रांति। तो फ्रांसीसी क्रांति आपने पढ़ा होगा, फ्रांसीसी क्रांति सत्रह सौ चौहत्तर के अंदर फ्रांस में जैसे नेपोलियन, सॉरी इसमें जो लुई सोलवा है वो फ्रांस का शासक बनता है और बहुत ज़्यादा तानाशाही वहाँ की फ्रांस की जनता के ऊपर करता है और बहुत ज़्यादा कर जनता के ऊपर लगा देता है, तो जनता त्राही त्राही करने लग जाती है, जनता बहुत दुख तकलीफों से गिर जाती है और जनता बगावत करना शुरू कर देती है लुई सोलहवें की, जिससे फ्रांस के अंदर एक क्रांति जन्म लेती है जो सत्रह सौ नवासी में वो क्रांति होती है। पांचवें नंबर पे आता है फ्रांसीसी सेना की गतिविधियां। जो फ्रांस की जो सेना थी उन्होंने भी उनके ऊपर अब जैसे जनता भी आदेश दिया शासक ने फ्रांसीसी सेना को, उन्होंने सेना ने गतिविधियां भी शुरू कर दी, लोगों को पकड़ने की, लोगों को जो वहाँ क्रांति है उनको दबाने की, इस प्रकार की जो गतिविधियां थी, एक्टिविटी थी, वो सेना ने की। छठे नंबर पे नेपोलियन की नागरिक संहिता अठारह सौ चार, नेपोलियन की नागरिक संहिता। तो अब नेपोलियन की नागरिक संहिता क्या थी? संहिता होती है नियम। तो नेपोलियन के नियम क्या थे? नेपोलियन का जब शासक बना नेपोलियन, तो उन्होंने अपनी संहिता, अपने नियम लागू किए। तो इन्होंने जो अधिकार थे भाई, नागरिकों को समान अधिकार देना, संपत्ति का सभी को समान अधिकार देना, इस प्रकार के कुछ नियम बनाए गए थे। इन्हीं को नेपोलियन की नागरिक संहिता के नाम से जाना गया है। सातवें नंबर पे आता है उदारवाद। उदारवाद लिबरलाइज्म शब्द से, जो लिबर शब्द से बनाओ जिसका अर्थ होता है आजाद, उदारवादी। तो उदारवाद क्या होता है? उदारवाद एक ऐसी विचारधारा होती है जिसमें ऐसी विचारधारा जिसका विचार यह है कि जो सरकार बने वो सभी लोगों की सहमति पर सरकार बनी हो, ऐसी विचारधारा को हम उदारवाद कहते हैं। जो सभी की सहमति से बनी सरकार की जो विचारधारा है उन लोगों को हम उदारवाद कहते हैं। जोल वेराइन, ये एक जोल वेराइन एक संघ था जो नेपोलियन ने बनाया, इसमें प्रशा की पहल पर अठारह सौ चौंतीस ईस्वी में।
गठित किया गया था जोल वेराइन संघ। ये क्या था? ये एक उसमें जर्मनी, इसमें जर्मनी के अंदर इसमें तो वो बहुत सारे शुल्क संघ थे। व्यापार करने के लिए जो व्यापारी जाते थे बहुत जगह जगह उनको टोल टैक्स नाके के ऊपर बहुत ज़्यादा पैसा कर के रूप में देना पड़ता था। तो जोल वेराइन संघ परसा की पहल पर 1834 में गठित किया गया। तो इस जोल वेराइन संघ ने क्या किया, उन शुल्कों को खत्म कर दिया, उन पर प्रतिबंध लगा दिया गया और जो मुद्रा करेंसी थी उस समय जो तो जो 30 प्रकार की करेंसी होती थी उनको प्रतिबंध लगा के दो प्रकार की ही मुद्रा जारी रखी। नंबर नौ में आता है नेपोलियन की पराजय। नेपोलियन 1815 ईस्वी में हार जाता है और उनका अंत हो जाता है। फिर आता है दस का रूढ़िवाद। रूढ़िवाद क्या होता है? रूढ़िवाद एक ऐसी विचारधारा होती है जो परंपरावादी, जो प्राचीन परंपरावादी प्रथावादी होती थी, जो पुराने विचारों और ख्यालों पे चलने वाला जो एक समाज होता था उसको ही हम रूढ़िवाद कहते हैं। फिर नंबर जो ग्यारह में हम देखेंगे 1848 में उदारवादियों की क्रांति। तो 1848 में उदारवादियों की क्रांति में भाई ऐसे विचार, वही उदारवादी हमने पढ़ा था पहले भी, उदारवादी जिसके अंदर बताया गया था कि उदारवादी एक समान विचारधारा के लोग होते हैं जो सभी की सहमति से बनी सरकार का प्रतिनिधित्व करने वाले होते हैं। तो इन्होंने भी 1848 में क्रांति की। नंबर 12 में आता फ्रैंकफर्ट संसद का गठन। जब फ्रैंकफर्ट संसद का गठन 18 मई 1848 में किया गया था, हमने पीछे भी इसके बारे में जाना है भाई। तो फ्रैंकफर्ट एक संसद का नाम था ये, जो 18 मई 1848 में इसको गठन किया गया था। नंबर 13 में देखेंगे नारीवाद। नारीवाद के अंदर क्या होता है? नारीवाद, इसमें नारी की बात की गई है, महिला की बात की गई है, जिसमें महिला को राजनीतिक समानता, सामाजिक समानता, भाई पुरुषों के बराबर समानता देना ही नारीवाद कहलाता है। समाज के अंदर राजनीतिक के क्षेत्र में नारी को भी ज्यादा महत्व दिया जाए, इसको ही नारीवाद कहा गया है। विचारधारा, विचारधारा होती है भाई सामाजिक और राजनीतिक तौर पर एक समान विचारधारा होना, उसको ही हम विचारधारा कह सकते हैं। इटली का एकीकरण गैरीबाल्डी ने किया था, इटली का एकीकरण इटली को इकट्ठा करने के लिए, तो इटली का एकीकरण का जो श्रेय जाता है वो गैरीबाल्डी को जाता है। प्रश्न जो अगला हमारा जो पॉइंट है सोलह का, साम्राज्यवाद। साम्राज्यवाद क्या होता है? एक ऐसी शासन व्यवस्था जो एक बड़ी शासन व्यवस्था जो कमजोर क्षेत्रों पे, कमजोर देशों के ऊपर अपना शासन, अपना साम्राज्य स्थापित करे, उसको साम्राज्यवाद कहते हैं। Thank you.